पहले तो एक बार सबकी ओर से हमारे भाई मनोज तिवारी जी को बहुत बहुत बधाई, जरा जोरदार तालियों के द्वारा। तो इनको अभी अभी एक नया दायित्व दिया है दिल्ली प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष के रूप में, और चार जून के रामलीला मैदान के हमारे एक बहुत बड़े योद्धा के रूप में भी मनोज तिवारी जी है। उसके बाद इनको भी बहुत प्रसाद मिला, sale tax, income tax, ED, जो इन्होंने कभी सुना भी नहीं होगा वो भी सब मिला इनको। और उस करीब तीन चार वर्ष के संघर्ष के बाद यही दिल्ली से भारतीय जनता पार्टी के एक सांसद के रूप में, और अब दिल्ली जो देश का दिल है, और दिल्ली कई मायनों में बहुत महत्वपूर्ण है, चाहे वो हमारी महाभारत के काल से इंद्रप्रस्थ के उस हमारे स्वर्णिम भारत के साम्राज्य से लेकर के, स्वर्णिम अतीत से लेकर के, और फिर मुगलों की राजधानी से लेकर के अंग्रेज़ों की राजधानी तक, और उसके बाद स्वाधीनता संग्राम की साक्षी रही है दिल्ली, आज जिस दौर से गुजर रही है उसमें कई प्रकार की उथल-पुथल हैं, सामाजिक दृष्टि से, सांस्कृतिक दृष्टि से, आर्थिक दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि से, वैश्विक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण दिल्ली है, और उसमें अध्यक्ष के रूप में एक जिम्मेदारी, एक बहुत बड़ा दायित्व है, और उसके लिए इनकी नियुक्ति हम अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण, उसके लिए हम सबकी बहुत बहुत बधाई है कि एक बहुत बड़ा दायित्व आपको इस अर्थ में मिला है कि जिसमें बहुत कुछ करने का जज्बा होता है, जिसमें अपरिमित साहस होता है, अपने कर्म से, अपने पुरुषार्थ से इतिहास को भी बदलने का जज्बा होता है, उन्हीं को चुनौतियों के बीच में, संघर्षों के बीच में और नए रास्ते, नई मंजिल तलाशने के लिए, तराशने के लिए लगाया जाता है। तो आदरणीय अमित शाह जी ने, मोदी जी ने, पार्टी ने इस योग्य इनको समझा कि इनको अध्यक्ष के रूप में जो है एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी। तो हम पूरे PATANJALI YOGPEETH परिवार की ओर से इनको अभिनंदन करते हैं, जोरदार आपके करतल ध्वनि के बीच में।
तो <laughs> ये मैंने एक औपचारिकता में ये अभिनंदन किया है। वैसे तो यह हमारे दिल के बहुत करीब है, आज से नहीं बहुत वर्षों से एक आत्मीय प्रेम है। और आज मैंने ऐसे ही फ़ोन किया क्योंकि पूरे नेपाल की और पूरे देश भर की यात्रा के बाद मैं अभी दिल्ली लौटा आज देर रात, और सुबह फ़ोन किया, अभी रास्ते में आते आते ही मैंने कहा कहाँ हो भाई मनोज? तो बोले स्वामी जी आप कहाँ हो? मैंने कहा मैं दिल्ली में हूँ। तो बोले मैं अभी आता हूँ आशीर्वाद लेने के लिए। तो मैंने कहा कि हमारे जो है अभ्युदय विभाग की मीटिंग चल रही है, देश में आर्थिक आज़ादी का जो हमारा ये शंखनाद है कि राजनीतिक आज़ादी तो हमको सत्तर साल पहले मिल गई, लेकिन आज भी आर्थिक आज़ादी की लड़ाई अधूरी है। करीब पचास लाख करोड़ रुपए टोटल यदि देखें वेल्थ की दृष्टि से, करीब चार से पाँच लाख करोड़ रुपए तो अकेला चीन से, फिर अलग अलग देशों से जो हम आयात करते हैं तो करीब पचास लाख करोड़ रुपए। देश की आंतरिक अर्थव्यवस्था में जो एमएनसीज जिस पर अपने जड़ें जमाई बैठी हैं, वो करीब, चाहे वो एग्रीकल्चर सेक्टर में है, चाहे हेल्थ में है, चाहे EDUCATION में है, चाहे वो एफएमसीजी में है, चाहे फूड में है, माने सब कुछ अपना। गाय भैंस हमारी, दूध का पाउडर बेच रहा है नेस्ले, घी बेच रहा है नेस्ले, पानी हमारा, जमीन हमारी, जमीन से पानी निकालने वाले लोग भी हमारे, फैक्ट्रियां भी हमारी, और उसमें लेबल लग रहा है वो विदेशी कंपनियों का। पहले जब उनके हमने कोका कोला और पेप्सी के ऊपर प्रहार किया तो फिर पानी से लेकर के जूसेज में घुस गई। तो चाहे वो एक्वाफिना हो या किनले हो, माने सब कुछ हमारा, खाली एक लेबल बाहर का लग जाता है। चाहे वो फूड की इंडस्ट्री हो, अब मैगी यहां पर नूडल बनाता है, गेहूं हमारा, सारे उसमें जो मसाले पड़ते हैं वो हमारे, फैक्ट्री चलाने वाले लोग हमारे, यहां तक कि 99% जो विदेशी कंपनियां हैं उनके चलाने वाले प्रोफेशनल्स भी सारे हमारे, उनके जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो हमारे, डिस्ट्रीब्यूटर्स के यहाँ सेल्समैन होते हैं वो भी सब हमारे, दुकानदार हमारा, ग्राहक हमारा, खाली ब्रांड विदेशी। ये ये तो माने किसी भी तरह से तरीके से जस्टिसफुल नहीं है, नैसर्गिक न्याय के भी विरुद्ध है, नेचुरल जस्टिस के भी विरुद्ध है। तो हमने एक अभियान शुरू किया कि जब सब कुछ हमारे देश का है तो देश का पैसा भी देश में ही रहना चाहिए, देश का प्रॉफिट देश में रहना चाहिए और वो देश की सेवा में लगना चाहिए। अब ये बात जब हमने कही तो छोटे बच्चों से लेकर के बड़ों तक को सबको समझ में आई।
अरे बात तो एकदम ठीक है, जब सब कुछ हमारा है। मैं एक दिन <laughs> सुषमा स्वराज जी के पास आ, मिलने के लिए गया, काफ़ी दिन, करीब महीने महीने डेढ़ महीने पहले की बात है। अभी भी उनकी दोबारा से तबीयत थोड़ी नासाज है, फिर भी उनके पास अभी जाना है मुझे। लेकिन तो मुझसे बोली, बाबा जी ये चारों तरफ में जहाँ भी जाती हूँ तो लोग बोलते हैं फैक्ट्रियाँ हमारी, रॉ मटेरियल हमारा, काम करने वाले लोग हमारे, पैसा हमारा, इंफ्रास्ट्रक्चर सारा हमारा। जो अभी थ्री आईज की बात कर रहे थे भाई अखिल अग्रवाल जी, भाई अखिल अग्रवाल जी को अभी पतंजलि में हमने इस पूरे अभ्युदय विभाग में अपने रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है। वो भी पहली बार यहाँ इस मीटिंग में इस जोन के अंदर आए हैं, तो उनका भी एक बार सबकी ओर से बहुत बहुत अभिनंदन है। बात कर रहे थे इन्वेस्टमेंट की, इंफ्रास्ट्रक्चर की, इन्वॉल्वमेंट की, सब कुछ हमारा, इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा, इन्वॉल्वमेंट पूरा हमारा, और उसमें इन्वेस्टमेंट सब कुछ हमारा, तो प्रॉफिट बाहर लेकर के क्यों जाए? तो सुषमा जी कहने लगे, बाबा जी ये बात तो बच्चा बच्चा कहने लग गया। हर आदमी कहते हैं बाबा जी की बात तो एकदम ठीक है, और ये बात सबको समझ में आती है। कोई भगवान को माने या ना माने, हमारे देश में दो ध्रुव हैं, शुरू से रहे, आस्तिक और नास्तिक। आज भी कुछ कम्युनिस्ट लोग हैं, कुछ कुछ सोशलिस्ट लोग हैं, हो सकता है भगवान को ना मानते हो, लेकिन वो ये बात जरूर मानते, भाई देश का पैसा तो देश में रहना चाहिए। एक बहुत बड़ा विचार मैं देखता हूं, छोटे छोटे बच्चों से लेकर के स्कूल कॉलेज कॉलेजों से लेकर के एक गांव गरीब मजदूर किसान दलित वंचित पिछड़े शोषितों से लेकर के और देश के जो बड़े बड़े सामंत हैं सबको, पॉलिटिशियन से लेकर के ब्यूरोक्रेट से लेकर के एग्जीक्यूटिव से लेकर के सबको ये बात एकदम से दिल तक छूती है। कहते हैं हाँ ये बात तो एकदम ठीक है, देश का धन, देश की दौलत, देश का वैभव देश में रहना चाहिए। और इससे अगली चीज की पतंजलि ने जो आज तक दुनिया के इतिहास में कभी ना हुआ, वो ये किया कि पतंजलि ये कोई व्यवसायिक संस्था नहीं है। Patanjali is not a corporate house और ए बिजनेस हाउस। तो लोगों ने कहा फिर कर क्यों रहा है पतंजलि? मैं कहता हूं कि मैं पतंजलि का अनपेड ब्रांड एम्बेसडर हूं। मेरे को तो मनोज ने भी कई बार बोला कि बाबा जी कहीं पर मेरी जरूरत हो तो मुझे लगा दो, <laughs> ब्रांडिंग की कहीं आवश्यकता हो। आपको एक खास बात कहता हूं, मैं ये किसी एक व्यक्ति विशेष के ऊपर नहीं कह रहा हूं। BOLLYWOOD हो, चाहे हमारे अलग अलग स्टार्स हो, हमारे माने जो कर सकते हैं, सामने से मुझे सब एक दो ने नहीं, दस पंद्रह जो जिनका बड़ा नाम है पूरे देश में, हर क्षेत्र में, माने कला साहित्य संगीत से लेकर के अलग अलग प्रकार से बोलो बाबा जी हमको आप जो है इसमें हमको भी जोड़ो इस अभियान से।
माने पूरे देश में एक अलग किस्म का वातावरण बन गया। क्यों? तो बोले बाबा जी जब आपको कुछ नहीं चाहिए तो हम भी तो कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। मैंने कहा मैं पतंजलि का अनपेड ब्रांड एम्बेसडर हूं। ACHARYA BALKRISHNA जी अनपेड सीईओ हैं। 97% उनके नाम से डायरेक्ट जो है पतंजलि के शेयर होल्डिंग है, क्योंकि जो कानून है, कंपनी लॉ है, उसके अनुसार कोई ट्रस्ट किसी कंपनी का शेयर होल्डर नहीं हो सकता। तो एक इंडिविजुअल को वो एक कानून का एक अनिवार्यता है, उसकी एक लीगल जो है उसके लिए रिक्वायरमेंट है। और जो 3% है वो भी अलग-अलग कंपनियों के नाम है और उनके भी जो है ओनर ACHARYA ji ही है। तो 100% जो है वो पतंजलि की शेयर होल्डिंग वो ACHARYA ji के नाम। लेकिन ACHARYA ji ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया और उसका पूरा का पूरा डॉक्यूमेंटेशन हो गया कि पतंजलि के अनपेड सीईओ ही या एमडी ही नहीं है ACHARYA ji, ACHARYA BALKRISHNA जी उसके एक रुपए भी कोई भी डिविडेंड न लेने वाले पूरी दुनिया के पहले शेयर होल्डर हैं। एक रुपए भी डिविडेंड नहीं, अर्थात एक रुपए का भी कोई प्रॉफिट नहीं शेयर करना। तो इस पतंजलि का शेयर होल्डर कोई व्यापारी नहीं है। तो पतंजलि का शेयर होल्डर कौन है? एक आचार्य है, एक योगी, एक सन्यासी है। किस लिए? कि पतंजलि का जो भी प्रॉफिट होगा वो इस देश की शिक्षा के लिए, देश के स्वास्थ्य के लिए, अनुसंधान के लिए, गौ माता की सेवा के लिए, Bharat माता की सेवा के लिए, सवा सौ करोड़ लोगों की सेवा के लिए पतंजलि है। सबकी समृद्धि, प्रॉस्पेरिटी फॉर ऑल, सबकी सेवा, service for all, love for all. इसी को महर्षि पतंजलि ने योग सूत्रों में कहा, मैत्री करुणा मुदिता उपेक्षाणाम सुख दुख पुण्य पुण्य विषाणम भावना तश्चित्त प्रसादनम। योगी की करुणा है, ऋषियों की करुणा थी जो उन्होंने जगत के कल्याण के लिए कितने बड़े बड़े कार्य किए। एक योगी और सन्यासी की करुणा होती है कि उसको अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, फिर भी वो जगत के लिए सब कुछ करता है। अभी तक 1 लाख से ज्यादा लोगों को रोजगार दिया पतंजलि ने सीधे तौर पर। पहले ज्यादातर जो साधु सन्यासी होते हैं वो सेठ लोगों की, करोड़पति लोगों की तरफ निगाहें रखते थे कि ये कितना दान देके जाएगा मेरे इस मंदिर में, मेरे ट्रस्ट में। हमने करोड़पति लोगों की जेबों पर निगाहें नहीं रखी, हमने जिसकी ओर देखा वो करोड़पति हो गया।
हमने करोड़पति बनाए हैं और एक दो नहीं, हजारों लोग करोड़पति बना दिए और बनाएँगे। एक गृहस्थ क्या करता है? अपनी पत्नी को संपन्न देखना चाहता है, उसको अच्छे आभूषणों में देखना चाहता है, अपने बच्चों को संपन्न देखना चाहता है। जैसे एक गृहस्थ अपने बच्चों को संपन्न देखना चाहता है, अपनी पत्नी को, अपने माता-पिता को, अपने परिवार को खुशहाल देखना चाहता है, ऐसे हिंदुस्तान का एक संन्यासी सवा सौ करोड़ हिंदुस्तानियों को खुशहाल देखना चाहता है। इसके लिए पतंजलि का अभियान। अभी तो पांच लाख लोगों को आगे हमने लक्ष्य बनाए कि रोजगार देना है, पांच लाख लोगों को, और पांच करोड़ से ज्यादा किसानों को समृद्धि देनी है। एक कृषक पुत्र का भी धर्म निभाना है। कृषक बोलते हैं किसान को, फार्मर को। एक कृषक पुत्र का भी धर्म निभाना है और एक ऋषि पुत्र का भी धर्म निभाना है, और ऋषि और कृषि की संस्कृति को पूरी दुनिया में गौरव दिलाना है। यह है पतंजलि की आर्थिक आजादी, आर्थिक स्वाधीनता का अभियान। अभी छब्बीस जनवरी भी आ रहा है, पंद्रह अगस्त को जो हमने कैंपेन चलाई तो बड़ी बड़ी विदेशी कंपनियां जो है उनकी जड़ें उखड़ने लगी, चोले हिल गई। और अब खास बात यह थी, हिंदुस्तान की आजादी के सत्तर सालों के इतिहास में यह पहली बार हो रहा है कि टीवी वाला, रेडियो वाला, अखबार वाला वो भी आर्थिक आजादी के नारे लगा रहा है। नहीं तो ये कोई कंपनियां किसी, ये जितने भी टीवी वाले, अखबार वाले, रेडियो वाले कोई ऐसी कैंपेन चलाए कि जिससे कि दूसरी किसी कंपनी की जड़ें उखड़ जाए, कोई कैंपेन चलाने के लिए राजी नहीं होते थे। पिछले दिनों जब हमने रेडियो पर बहुत बड़ा कैंपेन चलाया, टीवी अखबारों में भी चलाया, तो एमएनसीज के फोन गए रेडियो वालों के कि भाई देखो आप पतंजलि की ऐड चलाओगे तो हम आपको, हम्म, जो है विज्ञापन नहीं देंगे। <laughs> उन्होंने कहा तुम <laughs> झक मार के दोगे, जितनी हम चलाएँगे उतनी तुम और दबा के दोगे। बंद नहीं किया किसी ने कैंपेन, बोले तुम ठीक है जो करना है सो कर लो। अब उनको कोई चारा ही नहीं है। तो अब एक नया रास्ता मिल गया टीवी वालों को भी, अखबार वालों को, रेडियो वालों को भी, कि पतंजलि का जितना ऐड चलाओगे उतने एमएनसी और ज्यादा देंगे। तो जित-, जिस भी बहाने से आए देश को पैसा तो मिलेगा, चाहे टीवी वालों को मिले, रेडियो वालों को मिले, अखबार वालों को मिले। एक नया रास्ता खुल गया। नहीं तो पहले एमएनसी के खिलाफ कोई बोलने की हिम्मत नहीं करता था, आज पूरा देश विदेशी कंपनियों के खिलाफ बगावत करने के लिए तैयार है। यह स्थिति इस देश में बनी है और यह कोई छोटी बात नहीं है। और ये तो अभी थोड़ा तैयार होने दो, करीब कुल मिलाकर के अपना एक तो वर्ल्ड का सबसे बड़ा फूड पार्क है ही, डेढ़ सौ एकड़ जमीन पर हरिद्वार में, करीब पचास अपनी अलग-अलग छोटी-छोटी यूनिट्स हैं।
जहां नूडल से लेकर के बिस्किट से, बिस्किट से लेकर के नमक से लेकर के और आटा और जो है सरसों का तेल आदि जो अलग अलग चीज़ें बन रही हैं, पचास यूनिट है छोटी छोटी। और अभी पांच बड़ी मेगा यूनिट हो जाएंगे, एक हरिद्वार, दूसरा नोएडा आपके पास में। नोएडा में करीब पच्चीस हजार करोड़ रुपए का हम प्रोडक्शन कैपेसिटी बिल्डअप कर रहे हैं, पच्चीस हजार करोड़ रुपए पर ईयर का, और ये आपके सबके करीब है। ऐसे ही करीब पच्चीस हजार करोड़ रुपए की प्रोडक्शन कैपेसिटी नागपुर में बिल्डअप कर रहे हैं, और वहां दस हजार करोड़ रुपए की एक्सपोर्ट की कैपेसिटी वो अलग से बिल्डअप कर रहे हैं। और मार्च महीने तक तेजपुर में आजादी के सत्तर साल बाद तक आज तक आसाम में कोई दस हजार करोड़ रुपए का भी कोई प्रोडक्शन कैपेसिटी नहीं लगा पाया है। हजार दो हजार करोड़ बहुत हो गया। पहली बार माने गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन भी जो कोई कैपेसिटी नहीं लगा पाए, प्राइवेट को तो बात छोड़ो। हमने भी जब लगाना शुरू किया तो दो चार के प्रेम पत्र आए कि आप यहाँ ये इंडस्ट्री लगा रहे हो, सब उड़ा देंगे। मैंने कहा हमने यही काम किया है, देखते हैं कौन किसको उड़ाएगा। <laughs> बहुतों के प्रेम पत्र आए, हमने कहा आने दो, कोई बात नहीं, लगे रहो। हमारे पास फोन आया, बोले बाबा जी क्या करें। हमने मुख्यमंत्री जी को फोन किया, मैंने कहा आप अपना काम करते रहिए, हम अपना काम करते रहेंगे, और जो राष्ट्र विरोधी तत्व हैं उनको भी हम देख लेंगे। माने पतंजलि के साथ आज तक आसाम में कोई नहीं बड़ा काम इसलिए नहीं कर पाए कि वहां लोग ही साथ में नहीं खड़े होते थे, बहका देते थे। अब पतंजलि के साथ पूरा तेजपुर और पूरा आसाम खड़ा है, और मार्च महीने तक पच्चीस हजार करोड़ रुपए की कैपेसिटी वहां मैन्युफैक्चरिंग की लगा तैयार कर देंगे। मार्च महीने तक, इसी मार्च तक। चलो ये आप लोग बहुत बड़े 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 काम करके बैठे हुए हो सब। कोई चिकित्सालय चला रहा है, कोई डिस्ट्रीब्यूटरशिप चला रहा है, उसको जो है दो सेल्समैन नई भर्ती करने के लिए बोलते हैं तो दो महीने लग जाते हैं। कितने लोग तेजपुर में काम करने के लिए? तो पांच हजार लोगों को लाइनअप कौन कर रहा है? एक लंगोटी वाला, एक धोती वाला, एक आचार्य कर रहे हैं, ACHARYA BALKRISHNA जी। पांच हजार लोगों को लाइनअप करके उनको अलग अलग काम देना, रेस्पॉन्सिबिलिटी देना, उनसे पूरा जो है आउटपुट लेना, ये कोई छोटा काम है? ये भी पूरी दुनिया में करीब आने वाले तीन सालों में एक लाख करोड़ रुपए की प्रोडक्शन कैपेसिटी कोई तैयार कर सकता है तो वो पतंजलि ही कर रहा है। ये भी एक इतिहास बनेगा, एक लाख करोड़ रुपए की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी, इतना बड़ा काम। तो मैं बात शुरू की थी आर्थिक आज़ादी के अभियान की, तो ये बहुत बड़ा काम है। तो ये आर्थिक आज़ादी के अभियान के आप लोग योद्धा हैं, और योद्धाओं को मजबूत होना पड़ता है तब लड़ाई जीती जाती है। आज हिंदुस्तान की यदि सेना कमज़ोर हो तो क्या पाकिस्तान के साथ लड़ाई कर सकती है? हमारी चाहे नेवी हो, चाहे हमारी थल सेना हो या हमारी एयरफोर्स हो, मजबूत होना पड़ता है। तो आप इस आर्थिक आज़ादी के योद्धा हैं इस लड़ाई के, और आपको बहुत मजबूती से इस लड़ाई को लड़ना है और राष्ट्र का अभ्युदय करना है।
और मैंने इस संदर्भ में कहा कि फिर देश का अभ्युदय, देश दिल्ली का अभ्युदय, यहाँ पर भी तो एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़नी है और उसके लिए हमारे भाई मनोज तिवारी जी को एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है हमारी सबकी। एक बार आपकी जोरदार करतल ध्वनि के बीच में इनके लिए बहुत बहुत हमारी प्रार्थनाएं दुआएं हैं कि ये भी अपने MISSION में कामयाब हो। और जो है इनमें बहुत जज्बा है, बहुत हौसला है और बहुत शालीनता है। अब इनकी लड़ाई भी बड़ी खतरनाक है, लेकिन ये बड़े हिम्मत वाले हैं। <laughs> मुस्कुरा करके, मुस्कुराहट में जो दिलों पर मुस्कान होती है, होठों पर मुस्कान होती है, दिल में कुछ करने का जज्बा होता है, कुछ जुनून होता है, तो कुछ भी हो जाता है। असंभव को संभव करके दिखाने का सामर्थ्य रखने वाले ही दुनिया में इतिहास रचते हैं। तो आप लोग इतिहास बनाने में लगे हुए हो, इतिहास घड़ रहे हो। इतिहास पढ़ना अच्छी बात है, इतिहास गढ़ना उससे भी बड़े गौरव की बात है। तो भाई मनोज तिवारी जी आज सुबह सुबह ये पूरे दिल्ली और एनसीआर क्षेत्र के सब लोग हैं यहाँ पर, और थोड़े से दूर से भी बुला लिए जो आस पड़ोस के थे, मूलतः दिल्ली और एनसीआर क्षेत्र है। तो जो है आपको सुबह सुबह हम सबकी प्रार्थनाएं हमारे सबके आप आपके लिए। देखो जीवन में जो सात्विक आत्माएं होती हैं उनकी दुआएं बहुत काम करती हैं, आशीर्वाद अपना काम करता है, प्रार्थनाएं अपना काम करती हैं, भगवान भी एक बहुत बड़ी ताकत है, वो अपना कार्य करते हैं। हम तो हमारे अपना इंसान का जो पुरुषार्थ है वो तो अपना कार्य करता ही करता है, लेकिन उसके साथ साथ बहुत सी अदृश्य शक्तियां भी काम करती है। तो ये जितने भी यहाँ पर सात्विक आत्माएं हैं उन सबकी प्रार्थनाएं आपके लिए हैं। और आप भी दो शब्द बोल दो इनको और कुछ कुछ सुना भी दो।
ये मेरा सौभाग्य है कि पता नहीं कैसे रास्ते में चलते हुए और एक दिन मैं स्वामी जी से मिला और कई जगह कई शहरों में हम जब पतंजलि का सब शुरुआत हो रहा था तो लखनऊ में
ये भी बताता हूँ, जब हमने ओपन मार्केट की शुरुआत की तो <laughs> दो तीन जगह तो इन्होंने ही जो है उसको उद्घाटन किया। <laughs> उस समय भाई हमारे श्रीकांत राय जी थे और ओपन मार्केट का पहले दिल्ली में फंक्शन हुआ, फिर उसके बाद लखनऊ में, फिर पटना में। तो जो उस समय ये माने इस आर्थिक आज़ादी के अभियान के भी हमारे शुरू के योद्धा है, उसके लिए भी इनको बहुत बहुत बधाई याद दिलाए।
और हमने वो क्षण भी देखा है जब आर्थिक आज़ादी के इस बड़े पुरोधा को समय से पहले ही इस देश में कुछ लोगों ने समाप्त करने की भी कोशिश की थी, वो रात भी हमने देखी है। वो काली रात मैं तो भूल ही नहीं सकता। और बिल्कुल ठीक कहा स्वामी जी ने कि ईश्वर कभी-कभी अपनी रचना करता है और अपने जिन जिनको उन्होंने भेजा है कुछ बड़े कार्य के लिए उनको बचा लेता है। तो मैं तो बिल्कुल आंखों से देख रहा था और मुझे जो भी जिम्मेदारी मिली है तो मुझे तो पता ही नहीं था। देखिए भगवान की कितनी कृपा है कि मैं जिस दिन से मुझे पद मिला मैं सोच रहा हूँ स्वामी जी से मिलने जाऊंगा, किधर मिलेंगे, कहाँ जाएंगे, क्योंकि जब से मैं आपसे मिला मेरी हर खुशी, मेरा हर दुख आपसे शेयर करता रहा हूँ। तो ये तो पता नहीं है जो पद मिला है वो खुशी है या कांटों भरा है, ये तो पता नहीं मुझे, लेकिन शेयर तो करना ही था। और वो भी आज मुझे ये मौका मिलेगा और एक साथ में अपने इतने भाई बहनों से मिल लूँगा, ये तो भगवान की कृपा है। आज ही फोन आया आप जी। मैं, मैं सिर्फ इतना ही चाहूँगा कि अभी तो स्वामी जी आपको बहुत कार्य करने हैं, और ये तो मैं समझता हूँ आज जो कैशलेस बैंकिंग की बात हो रही है उसको कितने बड़े स्तर पे पतंजलि ने शुरू किया, ये हमको कहने की जरूरत ही नहीं है। आप लोग तो उसके बड़े उदाहरण हैं। हम अभी कल हम लोग सड़कों पे घूम रहे थे स्वामी जी, कैशलेस बैंकिंग समझा रहे हैं लोगों को, दुकानों पे जाके यहाँ वहाँ। तो उसमें हम एक पतंजलि के भी स्टोर पे गए थे, तो उनके पास तो कई दुकान वालों ने अभी वो स्वाइप मशीन नहीं रखी है, वो अभी कोई, अ, पेटीएम से एक्सेप्ट कर रहा है, कोई एसबीआई बडी यूज कर रहा है। लेकिन मैं पतंजलि के दुकान पे गया तो दो-दो मशीन स्वाइप करने वाली थी एक दुकान पे। तो मैं तो इतना ही कहता हूं, मुझे पता है कि कबीर दास जी ने एक लाइन लिखी है जिसको स्वामी जी चरितार्थ कर रहे हैं, और आपका कितना बड़ा योगदान है इस देश को कि जिस काला धन के लिए NERENDER MODI जी को देश का प्रधानमंत्री बनाने के लिए गली-गली घूमे हैं स्वामी जी।
करेंसी जो हजार पाँच सौ की है उसको वापस लिया जाना चाहिए स्वस्थ Bharat के लिए, समृद्ध Bharat के लिए। स्वामी जी ने बहुत पहले बहुत पहले से इसको शुरू कर रखा है। ये तो सब दुनिया जानती है। समय समय पे ऐसा एक उपचार हो, इसकी भी बार बार प्रेरणा स्वामी जी देते रहते हैं। और NERENDER MODI जैसा व्यक्तित्व जो इस देश के ऐसे पुरोधाओं की बातों को समझ करके देश को स्वस्थ बनाने की कोशिश करते हैं, मैं उसी टीम का हिस्सा हूं, मुझे तो गर्व होता ही है। कबीर दास जी की एक लाइन है <laughs> वो मैं आज जरूर कहना चाहूंगा, जिसको स्वामी जी चरितार्थ कर रहे हैं। किसी ने कहा था कि अब अब तो तुम अध्यक्ष बन गए हो, गाओगे कि नहीं? <laughs> तो मैं बोला कि मैं गाऊंगा नहीं तो मर जाऊंगा, मैं तो गाते गाते ही यहां तक आया हूं। तो मैंने बल्कि एक दिन प्रधानमंत्री जी से पूछ लिया कि भैया मैं गा सकता हूं? मैं भैया ही बोलता हूं, सर मैं गा सकता हूं कि नहीं? बोले अरे ये तो मां शारदा, मां साक्षात सरस्वती कृपा है, उसने जब तुमको कहा गाओगे तो इस देश में कौन तुमको मना करेगा? तो उन्होंने कहा गाते रहना। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा गाते रहना। तो कल में स्वामी जी एक कोली समाज का एक कार्यक्रम था रामलीला मैदान में, कोली समाज के, उसमें गया था मैं। और आज दूसरा अपने कार्यालय और घर से निकल के कल कोली समाज के पास गया, आज मैं पतंजलि में आया हूं। ये दूसरी मेरी यात्रा है बनने के बाद पब्लिक मीटिंग। तो मैं इस लाइन पे जिसको स्वामी जी चरितार्थ कर रहे हैं वो आपको दो लाइन सुनाना चाहता हूं, आप सबके लिए भी है कि कबीरा जब हम पैदा हुए ये जग हंसे हम रोए, ऐसी करनी कर चलो कि हम हंसे जग रोए, हम हंसे जग रो। चदरिया झीनी रे झीनी, चदरिया झीनी रे झीनी, प्रेम के रस में भीनी चदरिया। ध्रुव प्रहलाद सुदामा ने ओढ़ी, निर्मल सी कर दीनी चदरिया, निर्मल सी कर दीनी।
और दास कबीर ने ऐसी ओढ़ी, जस की तस धर दीनी चदरिया, वही चदरिया स्वामी जी ने ओढ़ी, वही चदरिया हम सब ओढ़े ना। ये चदर मतलब शरीर, और निर्मल सी कर दीनी चदरिया। कुछ लोगों ने तो इस रंग को स्वामी जी दागदार भी किया, आपने तो इस रंग का भी सम्मान विश्व में बढ़ा दिया कि इस रंग के लोग आर्थिक आज़ादी की बात कर रहे हैं। हमारे लिए बस इतना करिएगा कि हम कहीं भी रहें हमको आशीर्वाद देते रहिएगा। हमारे पास इतनी बड़ी हमारा परिवार है, मैं ब्लेस्ड फील करता हूँ। मुझे विश्वास है कि पतंजलि हमारा परिवार है और इस देश का, दिल्ली का हर वो परिवार जो आर्थिक आज़ादी चाहता है, कैशलेस बैंकिंग चाहता है, भ्रष्टाचार मुक्त समाज चाहता है, काला धन के विरुद्ध चाहता है, वो हम लोग का परिवार है।
तो अभी जो है भाई मनोज को, क्योंकि अब तुम ज़्यादा भी गाना मत गवाना, अभी इनको गाना भी है, कुछ बजाना भी है। तो <laughs> ये जो है ये राजनीति बड़ी जो है बहुत ही कांटों भरी, संघर्षों भरी, चुनौतियों भरी राह है और इसमें इसके बहुत राज होते हैं और इसमें भी राजनीति को राजधर्म की तरह ऐसे हमारे भाई विनोद तिवारी जी निभाते रहे। इनको बहुत बहुत आशीर्वाद।